Swag media देखने वाले सारे दर्शकों ने Ajay Gill Kurar की ओर से राम राम। आज आपकी मुलाकात होगी। आज वाली वीडियो देखकर तारा आंखों में आंसू आ जाएंगे, लेकिन थोड़े टाइम के बाद पूरी कहानी सुनकर तारा दिल हंसागा और तुम तो यूं कहोगे जिंदगी जीने का तो मजा इब्बे आवेगा। ऐसी मोटिवेशनल स्टोरी लेकर आपके सामने पेश हो यहाँ। तो राम राम।
नमस्ते भाई अजय, बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप इतनी खूबसूरत वीडियो बनाते हो छोटी सी उम्र में, आपका टैलेंट को बधाई।
हाँ, तो आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। तो जैसे कि बेबे आपने पूरी दुनिया जाना है, पूरा वर्ल्ड जाना है आपने, और तो और एलियन भी जाना है, क्यों इतनी इतनी चोटियां पर आप चढ़ लिए, लेकिन जो भाई अपने बुग्गियां में बैठे हैं, जो जनरल नॉलेज से बहुत ज़्यादा दूर हो रहे हैं, वह जानना चाह रहे हैं आपका गांव गुआंढ जिला तहसील के बारे में।
भाई मेरा गांव फरीदपुर है और उकलाना विधानसभा के अंदर आता है और डिस्ट्रिक्ट हिसार है।
हम्म। हम्म।
आपको पता ही भी हिसार में आप बैठे हो, उकलाना हिसार में आता है।
हम्म। हाँ बिल्कुल। हम्म, हम्म। तो अब
तो मैं मैं वहाँ की रहने वाली हूँ, वहाँ मेरा पैतृक गांव है, गांव फरीदपुर।
गांव फरीदपुर आपने सुना भी है, बहुत सारे गाने में भी नाम आवा है, पाबड़ा किनारा फरीदपुर पंचग्रामी बोल रहे हैं और हम्म,
जी। पांच गांव के नाम से जाना जावा। बड़ा गांव हमारा पाबड़ा है, जिसको ज़्यादातर मशहूर है कि हम बताते हैं कहाँ के रहने वाले, तो नैला पाबड़ा का नाम लेते हैं।
हाँ। हम्म, नैला पाबड़ा बिल्कुल। और आप देखा बेबे के है जीवन में क्या है बचपन बड़ा ही मतलब कि वो होना चाहिए, इसका बहुत मटेरियल करा है बचपन का, कि बचपन में के करया बंदा ने। आपका बचपन कैसा था?
भाई बहुत ही विपरीत परिस्थितियां रही। सबसे बड़ी बात तो कि एक आम फैमिली में, किसान फैमिली में, कोई परिवार को इतनी नॉलेज भी नहीं थी, किसान फैमिली थी, पढ़ा लिखा भी नहीं था, तो खेत में रहते थे, अपने खेत में मकान होया करता और उससे गांव में फिर पढ़ने आना होता था।
हम्म। हम्म। हाँ।
खेत में तो पगडंडियों पे, और लाइट भी नहीं होती थी, दीवा होया करता।
हाँ।
अब तो शायद बच्चा ना पता भी नहीं है, शाम ना बैत डालनी, तेल डालना, और कई बार तो कोटा पे तेल भी नहीं मिला करता, तो अंधेरे में भी रहना पड़ता था।
हम्म। हाँ हाँ। हाँ हाँ, तेल डालना। हाँ हाँ।
तो बहुत सारी ऐसी कठिन परिस्थितियां थी, कठिन के सारी ये कठिन थी, कोई सुविधा नाम की तो चीज़ थी ही नहीं, मतलब जिसको आप ये कह दें आज के जो बच्चों की मैं देखती हूँ ना जीवन शैली, आज तो एक मजदूर का बेटा भी मजदूर भी रह रहा है, वो लाइट व्यवस्था है, सारी सुविधाएं हैं, लेकिन जब तो सुविधा नाम की कोई चीज़ें नहीं थी, एक तौलिए में सारे घर के ना लिया करते, तौलिया के बरा होया करता ना होया करता भी, तो बहुत ही मतलब ऐसी अभाव रहा लाइफ के अंदर।
बिल्कुल। हाँ। चीज थी कोनी। हम्म। सारी सुविधा है। हाँ। हाँ, ना करता। हाँ।
लेकिन सौभाग्य ये रहा कि परिवार के अंदर ये था कि पेरेंट्स में चाचे ताऊ थे, भाई बाप था, वो ये सोचा करता कि भाई पढ़-, पढ़ने चाहिए बच्चे, हम तो नहीं पढ़ पाए लेकिन बच्चे पढ़ने चाहिए, तो उन्होंने हमारा स्कूल का रूटीन नहीं टूटने दिया, तो ये सौभाग्य रहा।
हाँ। हम्म।
बाकी कठिनाइयाँ तो जीवन में सारी रही।
बिल्कुल। तो आप देखा जो यो गेम क्या है, यो मौत का गेम कम है इसने लोग, और महंगा भी गेम है। इस गेम की माउंटेनिंग की शुरुआत किस तरह करी आपने?
सबसे पहले तो भाई मैं थोड़ा सा बताना चाहूँगी कि जो मेरे पिता थे वो हमेशा ये सोचते थे कि भाई मेरी बेटी पढ़े और स्पोर्ट्स पर्सन बने, मतलब वो खेले, वो देश का नाम रोशन करे।
हम्म। हम्म।
और जो मेरे आसपास का माहौल था जहाँ पर मतलब लगभग जितने भी पेरेंट्स थे शराब पीते थे वहाँ आसपास में।
हम्म। हम्म।
तो मेरे पिता हमेशा मेरे को एक बात कहते थे कि भाई बेटा आपने इन महिलाओं के लिए, इन लड़कियों के लिए, इस समाज के लिए एक कुछ अलग करना है, आपने एक आइकॉन बनना है और मैं ये चाहता हूँ कि तू समाज के लिए कुछ अलग करके जाए।
हम्म। हम्म।
मतलब तेरा जीवन मैं एक साधारण इंसान की तरह नहीं देखता, मैं तेरा जीवन बहुत अलग देखता हूँ।
अलग देखता हूँ।
तो उन्होंने मेरे अंदर एक जज्बा भरा। मेरे घर में एक माहौल रहा, ज़रूर अनपढ़ फैमिली थी लेकिन थॉट प्रोसेस ऊंचा था, विचार बहुत ऊंचे थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
स्वामी विवेकानंद घर में उनके भजन बजते थे, दयानंद को पढ़ा जाता था, भगत सिंह को पढ़ा जाता था, अंबेडकर के बारे में मेरे घर में पढ़ा जाता था।
हम्म।
तो यानी कि जितने भी महापुरुष हुए हैं, चाहे वो गांधी हैं, चाहे वो उधम सिंह है, उनकी रागनियाँ बजती थी उधम सिंह की, भाई उधम सिंह ने कैसे जनरल डायर को मारा।
हम्म। उधम सिंह है। हाँ। मारा था।
तो ये कहानियाँ, ये स्टोरी मेरे नाना नानी या मेरे मतलब घर में दादा दादी, पेरेंट्स, ये बातें चलती थी।
हम्म। हम्म।
तो मेरा ये मानना कि अगर आपके जीवन में अच्छे विचार, ठीक है, चीज़ों का तो अभाव था, व्यवस्था तो नहीं थी इतनी, लेकिन सबसे बड़ी बात ये थी कि थॉट प्रोसेस अच्छा था।
अभाव। हम्म। हम्म।
तो उसकी बदौलत मुझे ये चीज़, मुझे गेम में आगे बढ़ने का एक अवसर मिला।
हम्म।
लेकिन अचानक मेरे जीवन में जैसे मैं, मेरे फादर ने मेरे को ग्राउंड पे, वहीं खेत में ग्राउंड बना दिया, कसियों के साथ कुश्ती रेसलिंग करवाना, कुश्ती करवाने खातर, कबड्डी खेलना, अपना मेन गेम पहले कबड्डी होता था।
हम्म। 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 हम्म।
कुश्ती और रेसलिंग, इसको बॉक्सिंग को भी अभी ज़्यादा वो करने लगे हैं। मैन तो अपना गांव का कबड्डी खो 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 होता था, तो मेरे को उसमें डाला और मेरे को मेरे पिता चाहते थे मैं एक अच्छी बॉक्सर बनूँ।
कबड्डी होया करता था। हाँ। हम्म।
तो एक साल से मैं प्रैक्टिस कर रही थी और गेम का रूटीन मैंने शुरू कर दिया था।
हम्म।
लेकिन अचानक से मतलब कि मेरे पिता किसी हादसे के में उनका एक्सीडेंट हो गया और उनकी डेथ हो गई। तो पूरा जीवन मेरा एकदम बदल चुका था, क्योंकि 10-12 दिन के बाद जैसे ही तेरहवीं होती है, तेरह दिन तक तो पता ही नहीं क्या हो रहा क्या नहीं हो रहा।
हम्म। हाँ हाँ, क्या है।
उसके बाद अचानक से ही एक मतलब कि यारे प्यारे रिश्तेदार इकट्ठे हुए, तो मैंने सोचा कि भाई ये चर्चा करते होंगे, भाई पढ़ेगी, पढ़ाना है, आगे बढ़ाना है, लड़कियों को करना है।
हम्म। हम्म।
तो कहीं ना कहीं अपने खासकर समाज के अंदर शादी की बात चलती है, भाई लड़की बड़ी है, हमारा वजन उतर जाएगा, एक बोझ उतर जाएगा, मामे हैं, फूफे हैं, चाचे हैं, ताऊ है, सब एक बार इसी विषय पे डिस्कस करते हैं।
हाँ हाँ। हाँ, बोझ उतरता। हम्म। हम्म।
तो मेरे सामने बड़ी चुनौती आई, कहाँ तो मैं एक सपने देखने लगी थी और कहाँ एक ऐसा ऐसी स्टेज आ गई जहाँ पर मुझे, मेरे लिए सबसे बड़ी समस्या ये होगी कि मैं अब कैसे अपनों को ये बात समझाऊं कि मैं बहुत कुछ जीवन में करना चाहती हूँ, क्योंकि 12 साल की बच्ची आप नहीं समझा पाते और ना बच्चे की हम सुन पाते इतनी।
हाँ। करना चाहिए। सुन पाते, हाँ।
तो क्योंकि हमारे समाज में बच्चों की बात नहीं सुनी जाती, बच्चे के क्या सपने हैं, बच्चे किस उसमें दिशा में जाना चाहता है, बच्चा करना क्या चाहता है।
हाँ। करना चाहता हूँ।
तो हमारे लिए और ख़ासकर लड़कियों के लिए, तो आज से मैं 20 साल बैक जाऊँ तो उस टाइम तो लड़कियों के लिए सिर्फ यही था कि लड़की होती है सिर्फ ज़्यादा नहीं पढ़ानी है या ज़्यादा खेलगी तो फिर हम कैसे इनका रिश्ता करेंगे, इनके लेवल का लड़का नहीं मिलेगा, यार फिर रिश्ते भी मुश्किल हो जाएंगे और फिर अपने क्या काम आएगा, ये तो अगले घर जानी है।
हाँ हाँ। हाँ।
तो इतने हज़ारों सवाल मेरे दिमाग में भी चलते थे। तो मैं उन चीज़ों को बदलना चाहती थी। मैं चाहती थी कि बेटा बेटी में कोई फ़र्क नहीं है और मैं कुछ अलग करना चाहती हूँ।
हम्म। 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 हम्म।
तो मैंने अपनों का भी सामना किया।
हम्म। हम्म।
शॉर्ट ही मैं उसमें बता दूँ भाई, वैसे तो बहुत लंबी गाथा है, तो मैं यही बताऊंगी कि भाई मैंने अपनों का भी, सबसे मुश्किल होता है अपनों से लड़ना।
हाँ, करता है। हाँ।
बाकी चीज़ों से तो इंसान लड़ लेता है, लेकिन अपनों के साथ लड़ना बहुत डिफ़िकल्ट होता है।
लड़ ले यार। हम्म।
फिर वो आप ललकार तो देते हो, फिर आप उनके साम हमारे सामने जो चुनौतियाँ आती है, जो अपनों की चुनौतियाँ आती है, तो वो बहुत मुश्किल से उनके साथ फाइट करना होता है।
हम्म। हाँ, हाँ।
तो वो सारी चीज़ें मैंने अपने जीवन में फेस की।
हम्म। हम्म।
सबसे मुश्किल मेरे को वही स्टेप लगा था। उसके बाद जीवन में मैंने अपने चार बहन बहन भाई हैं, माँ बीमार थी उस टाइम पे, मेरी माँ दो साल तक खाट पे रही और ये नहीं लग रहा था कि वो उठ पाएगी।
हम्म। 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 उठ पाओगे।
तो फिर भाई मैंने वाई हरियाणवी में सीधी सी बात अपने सिर पर मंडासा मारा, पानी भी लगाया, खेत भी संभाला, हल भी चलाया, ट्रैक्टर भी चलाया।
हाँ, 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 ठीक है बात है।
सत्रह अठारह मेरे फादर गुजरे, जब मेरे पिता गुजरे हमारे घर में अठारह छोटी बड़ी सारी भैंस थी।
हाँ।
तो अब अठारह डांगरा का काम आप देख लो, सुबह चार बजे उठा कर दी मैं और सात बजे मेरे गांव में से बस जाती थी।
हाँ। हम्म।
मेरे पिता के गुजरने के बाद मैंने गांव में पढ़ना, वहाँ मतलब आना जाना मेरा, साइकिल लेके नया नया, फिर मैंने साइकिल सीखा, गोडे फुड़ाए और सवेरे चार बजे उठ के सात बजे तक मेरे कंटिन्यू में भागती भागती को रोटी का टूक खा के जाती थी।
हाँ।
और स्कूल ख़त्म होते ही ये होता था कि भाई मैंने अब कैसे घर पहुंचना है, और जाके फिर वही रूटीन, अब अठारह अठारह भैंसा का काम और उनकी रोटी पूड़ी का, छोटे बहन भाइयों को मेंटेन करना, पढ़ाना लिखाना, माँ को भी संभालना, तो बहुत विपरीत परिस्थितियाँ रही।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
उसके बाद ट्राई किया मैंने दसवीं के बाद, जब दसवीं के बाद ही पुलिस में लगते थे कि भाई पुलिस में सेट होया जाए और मतलब कि पुलिस में लग के ना मैं अपनी फैमिली को संभाल पाऊंगी, तब फिजिकल के आधार पे लगता।
हम्म। हम्म।
मेरा फिजिकल बहुत अच्छा था शुरू से ही।
हम्म। हम्म।
तो पुलिस की मैंने सोची क्योंकि एक सर्विस मिल गई तो मैं घर को अच्छे से मेंटेन कर पाऊंगी।
हम्म, बिल्कुल।
लेकिन काफ़ी आज भाई जो धन्यवाद करती हूँ मैं हरियाणा गवर्नमेंट का कि कम से कम टेस्ट बेस पे तो कर दी।
हम्म। हाँ।
पहले टेस्ट बेस पे नहीं होती थी, इमाम से परिवार के बालक ना कोई सुपैरस ना कोई जैन ना पिछैन, एक नादान सी छोरी कड़ा लिकड़े मतलब, और एक लड़की का लिखना।
सुपर, हाँ, हाँ। कड़ा निकलेगी। हम्म।
आज तो लड़कियों के लिए बहुत ऑप्शन हो गया है।
हम्म, हम्म, हम्म।
आज तो आप जैसे भाई जागरूक करते रहा हैं, उस टाइम कड़ा मीडिया थे, कड़ा जागरूक थे, बोले भाई घर टेलीविजन नहीं होता, रेडिया नहीं होया करता, तो ये सुविधा नहीं थी, तो इतना अभाव था, तो कहाँ तो मतलब एक लड़की कहाँ जाए, किसको बताए, क्या करे।
हाँ, हाँ। कड़ा, हाँ, कड़ा जागरूक। हाँ, हाँ, बिल्कुल। हम्म। हम्म।
लेकिन एक जुनून था।
हम्म।
मैं एक बात कहती हूँ आपके चैनल के माध्यम से यूथ को कि अगर आपके अंदर आग है, कुछ करने की इच्छा शक्ति है, तो सारी चीज़ें एक साइड में है और आप किसी भी मुकाम को हासिल कर सकते हो।
हम्म। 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 हम्म।
तो मेरे अंदर एक जुनून था कि भाई इन सभी परिस्थितियों को मैं बदलूंगी। आज जो मेरे सामने जो भयंकर परिस्थितियां हैं, परिवार में कोई मेरा सपोर्ट करने वाला नहीं है, कोई समझने वाला नहीं है, और मैंने मेरे परिवार को भी संभालना है।
हम्म। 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 हम्म, हम्म।
चार बहन भाई हैं हम, छोटे मेरे से तीन बहन भाई हैं, उनको भी मैंने पढ़ाना लिखाना है, बीमार माँ को भी संभालना है, और, और भी समाज के लिए मैंने सहारा बनना है।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो मैंने अपने आप से लड़ना पड़ेगा, इन चुनौतियों से लड़ना पड़ेगा। मैं उन चुनौतियों से लड़ी और मैंने प्रयास किए और मैं फिर हरियाणा पुलिस में मैं धन्यवाद करती हूँ, मेरे एक ऑफिसर रहे हैं सुभाष यादव जी, जिन्होंने मुझे मेरे उसको देख, फिजिकल को देख करके, मेरे टैलेंट को देख करके मेरा सिलेक्शन किया और मैं हरियाणा पुलिस में भर्ती हुई और मैंने अपने परिवार को संभाला।
हम्म। हम्म।
फिर मैंने वहाँ से अपनी माउंटेनियरिंग की शुरुआत की।
हम्म, बिल्कुल। और मैं कैमरामैन तो हूँ, एक बार पूरे पूरे दिखाया भी दे भाई, ऊपर बंदी है जितनी भी। तो वे जुकर आप देखा पूरा पूरा ग्रुप चढ़ा है जुकर ले ले चोटियां पे, तो उसमें जब कोई बंदा नीचा आए करता ले कोई बीच मार मैन गया, आपने उस तक कहा कि यार ना मानना चालो और आगे।
देख भाई, मेरा गेम थोड़ा सा मैं एडवेंचर के बारे में बता दूं।
हम्म।
जब मैं, अम, मैंने अपने जीवन की शुरुआत की तो लोगों ने कहा था कि लड़कियां ऐसा काम नहीं कर सकती, लड़की तो सिर्फ श-, ब्याह शादी खातर बनी है।
हम्म। हाँ, हाँ, हाँ। हाँ।
जब मैं पुलिस में आई तो लोगों ने ये कहा था कि पुलिस बहुत बेकार फील्ड है और पुलिस में, अ, लड़कियां वही जाती हैं जो बेकार होती या मतलब एक बहुत नेगेटिव धारणा थी लोगों की।
हाँ, हाँ। हाँ, बिल्कुल है।
आज नहीं है, उस टाइम की बात कर रही हूँ मैं।
हाँ।
और मैं, मैं उसमें आई, मुझे समाज से अच्छा सपोर्ट मिला, क्योंकि सबसे मेन चीज़ होती है समाज आपको जांचना चाहता है आपके अंदर कितनी ताकत है।
हम्म। हम्म।
तो मैंने स्टार्टिंग में तो विरोध मिला, लेकिन उसके बाद मुझे समाज का सपोर्ट भी मिला, कुछ लोगों का, सभी का तो नहीं कहूँगी, कुछ लोगों का विरोध मिला।
हाँ।
उसके बाद मैंने समाज का सपोर्ट भी मिला। फिर उसके बाद मैंने, अ, पुलिस डिपार्टमेंट ने मेरे को जो प्रेम दिया, मेरे ऑफिसरों ने, मेरे सिपाही से लेकर के हर व्यक्ति ने जो मुझे सपोर्ट दिया, मेरी काबिलियत।
हम्म। हम्म। हम्म।
स्टार्टिंग में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आई, आती है सबको, जब तक मेरी उपलब्धि नहीं आई थी।
हम्म।
मेरी उपलब्धियों के बाद फिर मेरे डिपार्टमेंट ने जो आज तक भी मुझे सपोर्ट दिया और मेरे अफसरों ने जो मुझे प्यार दिया हमेशा से, वो मुझे बहुत आगे लेके गया।
हम्म। हम्म।
और एडवेंचर की जब मैंने शुरुआत की तो मैंने 4 साल I T B P के साथ वो मेहनत की कि पर्दे के पीछे रह के कोई कल्पना भी नहीं कर सकता उस हाइट पे।
हम्म। हम्म।
4 साल तक मैंने घर में ये नहीं देखा कि घर क्या हो रहा है, मतलब मैं बातचीत करती थी, संभालती थी, लेकिन मैंने कभी छुट्टियां भी मार के नहीं देखी।
हम्म।
मतलब इतनी उस हाइट पे जा कर के मैंने एक ये नहीं कहते कि हमारे हरियाणा में गधे की तरह काम किया, मतलब इस तरीके से मैंने रा-, दिन रात, रातों को क्लाइंबिंग होती है, अगर उस टाइम की मेरी फ़ोटो अगर आप देख लेंगे तो पहचान भी नहीं पाएंगे, मतलब इतना हार्ड वर्क मैंने उस टाइम पर किया।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, हाँ। हम्म।
और उन 4 सालों की मेहनत ने मुझे 2013 के अंदर मैंने बेसिक एडवांस बहुत सारे हिंदुस्तान की चोटियां चढ़ी, उस स्ट्रगल ने, 4 साल के स्ट्रगल ने फिर 2013 के अंदर मुझे माउंट एवरेस्ट पहली बार नेपाल साइड से मैंने अपने देश का तिरंगा लहराया।
हम्म। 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 हम्म।
उस कामयाबी के बाद जो मेरे, अ, आसपास के सराउंडिंग लोग थे, जो मेरे डिपार्टमेंट में भी कुछ लोग थे, उन सब का एक नज़रिया तुरंत बदल गया और सभी लोगों ने फिर पॉजिटिव तरीके से मेरे को हैंडल करना शुरू कर दिया।
हम्म। हम्म।
आज मैं हमेशा हर स्टेज पे कहती भी हूँ और मैंने फील की है, ये मेरी खुद की लाइनें हैं।
हम्म।
पहले गांव में बटे हुआ आता था, आप भी देखते थे, हमारे, हमने तो, आप मेरे से छोटे हो, हमने तो और भी देखे, बटे हुआ आता था, उसका बहुत सम्मान होता था, दूध पिलाते थे, रुपये भी देती थी गांव में।
हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
और पूरे गांव में बटेऊ की आदत होती थी, 2-3 दिन रहता था वो पूरे गांव में, साले सुड़िया तो मिलना, पूरा गांव में घूम के आंडा करता।
अंडे करता।
मतलब आज तो बटेऊ नहीं ठहरते, तो बटेऊ का जो स्वागत होता था वो एक काबिल तारीफ है, मुख्यमंत्री का भी नहीं होता था वो।
हम्म। हाँ, हाँ।
तो आज मेरे गांव में जब मैं जाती हूँ तो मेरा उसी तरीके से स्वागत होता है जैसे एक बटेऊ का स्वागत हो।
हाँ। अच्छा। हाँ, हाँ।
तो आज मेरे गांव के लोग ये सोचते कि अनीता बेटी की दो, दो मिनट हमारे को मिल जाए, वो हमारे को।
हाँ, हाँ।
तो मैं, मैंने, मैं युवाओं को ये कहूँगी कि एक दिन लोग आपका विरोध करेंगे, फिर वो लोग आपका साथ में धीरे धीरे चलने लगेंगे, फिर वह लोग आपके लिए खड़े होने लगेंगे, फिर वो लोग आपके लिए ताड़ी बना बजाने लगेंगे, फिर वो लोग आपके लिए नारे भी लगाएंगे। लेकिन उसके लिए सबसे पहले आपने अपने इरादों के ऊपर विश्वास करना पड़ेगा, अपने लक्ष्य के ऊपर विश्वास करना पड़ेगा और उसके लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी।
हम्म, बिल्कुल।
तो मैंने इसी तरीके से इतना डिफ़िकल्ट गेम, जिसको जब मैंने ये बात बताई थी कि मैं ये करना चाहती हूँ, तो मेरे जितने भी साथ में साथी थे ना, जितने भी मेरे नियर एंड डियर थे, उनने भी मेरा मजाक किया था।
हाँ। हाँ। हाँ।
और मैं उनको बैठी बैठी ये कह रही थी, माँ आप एक बार तिरंगा कह रहे हो, मैं उस पर माउंट एवरेस्ट पर ज़्यादा तो नहीं कहूँगी माँ, मैं दो तीन बार तिरंगा लहराऊंगी।
तिरंगा लहराऊंगी।
और मुझे सौभाग्य मिला कि बहुत ही विपरीत कंडीशन, क्योंकि इतना महंगा गेम है भाई ये, जिसको सोचना ही बहुत, एक आम परिवार में मतलब कि जहाँ पर एक रुपया भी घर में व्यवस्था नहीं थी।
हाँ, हाँ। घर में। हम्म।
और मैंने इस गेम में पहली बार नेपाल से किया 2013 में, 2015 में फिर मैं चाइना साइड से गई, भूकंप आ गया पूरा नेपाल में।
हम्म, हम्म। हाँ। चाइना साइड से। हम्म।
सौभाग्यशाली रही मैं, जीवित रही।
हम्म, हम्म।
मैं राजकिशन की रागनी सुन लगाए अरकान में सुनती हुई, क्योंकि मैं रागनियों की बड़ी शौकीन हूँ, तो मैं भगत सिंह की रागनी सुन रही थी, वो भूकंप आया तब।
हाँ, हाँ। अच्छा। हम्म। हाँ।
और उस रागनी ने, वो आवाज़ इतनी थी, मैं रागनी में मगन थी, तो मेरे को वो पहाड़ों की आवाज़ नहीं सुनी।
हाँ।
अगर वो आवाज़ सुन जाती तो उसी में डेथ हो जाती। तो मैं उसमें जीवित रही।
हम्म।
वो मिशन वहीं बंद कर दिया गया। हालांकि मैंने अपनी बात रखी चाइना सरकार के सामने कि मैं कुछ करना चाह रही हूँ, मैं क्लाइंब करना चाह रही हूँ।
हम्म। हम्म, हम्म।
उन्होंने कहा कि इतने विपरीत हालात में आप पागल तो नहीं हो गए हो?
हम्म, हम्म।
मैंने कहा नहीं, मैं पागल नहीं हुई हूँ। उन्होंने मेरे टेस्ट वेस्ट भी करे हुए, कभी मेंटल थोड़ा सा असर आ गया हो, लेकिन सभी ने मेरे को उसके बाद देखा कि मेरा मैं बिल्कुल ओके हूँ, तो उन्होंने मेरे को सैल्यूट भी किया, उन्होंने मेरी मजबूती की तारीफ़ भी की।
हम्म, हम्म। हाँ, हाँ। ओके। हाँ।
और फिर उन्होंने कहा कि जब हिंदुस्तान की बेटी इतना कुछ कर सकती तो बेटे तो और भी मजबूत होंगे।
हम्म, हम्म। हाँ, ठीक है।
तो बहुत ही अच्छा लगा मुझे उस मोमेंट के अंदर, लेकिन वो मिशन वहीं पर स्थगित कर दिया गया और मुझे आगे नहीं बढ़ना दिया गया।
हम्म, हम्म।
तो उन्होंने सिर्फ एक बात पूछी कि आप ऐसा क्यों करना चाहते हो? तो मैंने उनको जवाब दिया कि भाई मैं अपने युवाओं को एक ही बात कहना चाहती हूँ इस मिशन के माध्यम से कि भाई जब तक आप अपने लक्ष्य पर ना पहुँच जाए तब तक हम हार ना माने।
हम्म। हम्म। हार न माने।
तो मेरा ये मतलब कि कुछ भी आए जीवन में, लेकिन हमने हार नहीं मानी।
हाँ।
लेकिन उस मिशन के बाद मैंने 2017 में चाइना साइड से फिर दोबारा से मैंने 21 मई 2017 में मैंने फिर अपने देश का तिरंगा लहराया और मैं चाइना व नेपाल दोनों साइड से एवरेस्ट करने वाली भारत की पहली बेटी बनी।
हम्म। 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 बिल्कुल बिल्कुल। तो आप देखा जो बोले चल ठीक है, आप मोटिवेशनल डोज दे रहे हो, लड़कियां भी आपकी बात सुना है, लड़के भी बात सुना है, कहीं ना कहीं न्यू भी लगा है कि लड़कियां की ज़्यादा सुनवाई होने लग गई। क्यों मैंने थोड़े दिन की पहला ही बात है, मैं बस मैं सफ़र अम्बाला जान लग रहा था मैं, तो क्या है मतलब कि बस मैं एक लड़की का धक्का लग गया यूँ लड़का का, लड़के भी उस लड़के ने लग गए पिटन, जबकि उसका एक परसेंट भी खोट नहीं था।
देखिए, मेरा ये मानना है, मैं भी स्ट्रगल करते हुए बहुत सारे ऐसे सिचुएशन आती है। सब सब लोग ख़राब नहीं है, कोई एक आधा क्या हो गया, किसी ने नशा कर लिया या किसी का दिमाग में वैसे ही ख़राबी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लगभग मुझे तो मैं ये कहूँगी भाई, मैं बिल्कुल गांव से निकली, गांव की बरोटी से लेकर के एवरेस्ट की चोटी तक मैं गई हूँ।
हम्म। हम्म। हाँ, एवरेस्ट की चोटी, हाँ।
तो उस पड़ाव के दौरान बहुत सारे लोगों का मिलना हुआ। तो मेरा ये मानना है, कई बार क्या होता है कि इंसान की वैसे भीड़ है बस में तो अचानक वैसे भी लग जाता है, तो ये चीज़ नहीं, उसकी इंटेंशन देखी जाती कि वह कैसी है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो हमने, मेरा ये मानना है, मैं भी एक लड़की हूँ कि भाई कोई ऐसी स्थिति आ जाती है, अगर कोई बंदा आपको बोल भी देता है तो आप उसको एक बार रियलाइज़ कराएं कि भाई आप ऐसा ना करें, आप गलत कर रहे हैं।
हम्म हम्म। हम्म। हाँ। हाँ हाँ। हाँ हाँ। हम्म हम्म।
तो अगर आपको लग रहा है कि ये भाई ये वैसे लगे है तो इतना तो सेंस हमारे को भी होनी चाहिए।
हाँ हाँ।
तो हमारे को किसी को ब्लेम करना किसी को, क्योंकि सब लोग अच्छे हैं, ऐसी बात नहीं है कि क्या हो गया, एक आधी एक्सीडेंट होते हैं तो साथ में लोग आजकल साथ भी देने लगे हैं, ऐसी बात नहीं है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो ये मैं कहूँगी कि सिचुएशन को देखें कि सिचुएशन क्या थी, कि उसकी इंटेंशन कैसी थी, उसकी सोच कैसी थी।
हम्म। हम्म।
अगर वो गलती से लग गया तो मेरा मानना ऐसा नहीं करना चाहिए।
हम्म।
मैं थोड़ा सा एक बात और बता देती हूँ। उसके बाद मैंने एवरेस्ट का दो हज़ार उन्नीस में फिर एक मिशन किया और मैंने पूरे वर्ल्ड के जो अंग्रेज़ जिसके हम गुलाम रहे हैं, मैंने उन सभी को, वो लोग कहते थे कि इंडिया के लोग इस गेम को नहीं कर सकते, मैंने पूरे वर्ल्ड के लोगों को लीड किया और 2019 का मैंने अभियान किया।
दो हज़ार उन्नीस में, हाँ। हाँ मात हाँ हाँ। हम्म। हाँ। हम्म।
और उस अभियान में मतलब मैंने, मैं एज ए लीडर रही और सभी फॉरेनर्स के सर्टिफिकेट पे मेरा एज ए लीडर का नाम गया उसके ऊपर, भाई इंडिया से anita kundu लीडर रही इसकी, और सभी सुरक्षित रहे।
हम्म। हाँ। हम्म। anita kundu.
उसके बाद मैंने सातों महाद्वीपों के हाईएस्ट माउंटेन, जिसके अलास्का की देनाली, अमेरिका अलास्का की, अंटार्कटिका की माउंट विंसन, जिसको माइनस सिक्सटी सिक्स डिग्री में मैंने खिलाई।
हाँ। हम्म। हाँ। अंटार्कटिका।
अभी जनवरी आएगा तो आप देखना कितनी सर्दी होगी।
हाँ। हाँ, बहुत बिल्कुल बिल्कुल।
और लोग मतलब अभी यहाँ बताने में और वहाँ में बहुत डिफरेंट है, क्योंकि वहाँ की तो एक बहुत ही विपरीत हालात है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन सौभाग्य रहा एक ऐसी विपरीत परिस्थितियों में भी इतना महंगा गेम, और मैंने, मैं जीवित रही, आज भी मेरे अंग बिल्कुल सुरक्षित हैं।
हम्म। हम्म।
और उसके जो मेरा सपना था इस गेम को लेकर के, एडवेंचर का तेंजिंग नोर्गे अवार्ड, ये आपके पीछे रखा है।
हम्म हम्म। हाँ, दिखा दे भाई, कैमरामैन तो कहूँगा जो मैं प्रॉपर तरीका दिखा देगा।
ये साइड से मैं चाहूँगी कि हिंदी में जो है ये दिखाया जाए।
हाँ हाँ, हिंदी बिल्कुल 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 दिखा दे भाई करके।
ये पहले तेंजिंग नोर्गे पहले व्यक्ति थे जिन्होंने एवरेस्ट को उन्नीस सौ तिरपन में क्लाइंब किया। ये शेरपा थे नेपाल के, एडमंड हिलेरी और तेंजिंग नोर्गे।
हाँ। हम्म। ठीक है।
तो भारत सरकार ने इनको यहाँ पर बसाया था और इनको यहाँ पर ये जॉब की थी पूरी फैमिली को। तो भारत सरकार ने तेंजिंग नोर्गे जितने भी एडवेंचर के खिलाड़ी हैं, मतलब चाहे वो वायु सेना में है, जल में है, थल में है, तो एडवेंचर अवार्ड दिया जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और एडवेंचर अवार्ड एक ही मिलता है मेरी कैटेगरी में, जैसे अर्जुन अवार्ड के बराबर है तो अर्जुन अवार्ड चालीस पचास मिलते हैं, लेकिन तेंजिंग नोर्गे एक ही मिलता है।
हम्म। ठीक है बात है। हाँ हाँ। हम्म हम्म।
और 2019 में सौभाग्य रहा कि राष्ट्रपति, माननीय राष्ट्रपति के हाथों द्वारा मुझे ये मिलने का सौभाग्य मिला।
हम्म।
तो आप सभी भाइयों की बदौलत, पूरे समाज की बदौलत, पूरे देश की बदौलत ये मुझे मिलने का सौभाग्य मिला।
बिल्कुल। और अपन जो आज का टाइम में एक बात और देखा था कि आपस में गैप आ गया। मान लो कि मेरी उम्र के लड़कियां अगला मेरी थोड़ी बहुत सोच मिल जाएगी, जो मेरे तो छोटे हैं या फिर बड़े हैं, आपस में बतलाते को या घुलते मिलते को या बाप बेटा का भी रिश्ता हो नहीं रहा जो होना चाहिए, दादा दादी का रिश्ता या ऐसे रिश्ते नहीं रहे। रिश्ते खत्म होने का आपके कारण मानो या फिर किस तरह बचाए जा सकें?
एक यू छोटा सा इक्विपमेंट ले लो भाई तम यो मोबाइल, सवेरे तो लेकर शाम तक, चाहे वो हाउस वाइफ है, मतलब घर जो काम कर रही है महिला, चाहे वह बुढ़िया भी आजकल उस फोन का गला चला कोई रे चला के दे दो कि मैं तो देख लूँ मैं घर से कोई भी आ रहा है।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म हम्म। घर काम कर। हाँ हाँ। हाँ हाँ देख लूँ मैं। हम्म।
तो छोटे बालक हैं वो फ़ोन तो बंदे बैठे हैं, घर में चार आदमी हैं, चारों के पास एक फ़ोन की वो है।
हाँ हाँ।
तो मेरा ये मानना, आप भी खुद देख रहे होगे, आप भी समाज में घूमते हो, तो मेरा ये मानना है जो ये फ़ोन है ना, इस फ़ोन ने हम जो घर में है उनके पास तो हम बात नहीं कर रहे, दूर वालों से हम जुड़ रहे हैं।
हाँ हाँ। हाँ हाँ बिल्कुल। हाँ। हम्म। हाँ हाँ।
तो इस फ़ोन के कारण हमारी जो प्रणाली थी, हम खाना खाने के बाद साथ में बैठते थे, आशा कर दे, बोलिया कर दे, और बुआ आ जा कर दी ना जब तो के खुशी होया कर दी, मतलब न्यारे चाह होया कर दे, बुआ आएगी।
हम्म। बैठे करते। हाँ हाँ हाँ। न्यारे चाय करते।
तो वह चीज़ें हमने कम कर दी, कम क्या ख़त्म हो रही है। मतलब मेरा ये मानना है कि अपने बड़े बुजुर्गों के पास हम बैठें तो उनके पास वो अनुभव है, आप हज़ारों किताब पढ़ के भी नहीं ले सकते जो अपने बड़े बुजुर्गों, क्योंकि उन्होंने ठोकरें खाई हैं, उन ठोकरों से सीखा है कि वह वो है।
हाँ। हम्म हम्म। हाँ बिल्कुल। बिल्कुल। हाँ हाँ। हाँ।
मैं एक बात बताऊँ, इंग्लिश तो आप सीख सका हाँ, कंप्यूटर भी सीख सका हाँ, लेकिन अनुभव तो हमने वहीं से मिलेगा बुजुर्गों से।
हम्म। कंप्यूटर सीख वहीं पे बिल्कुल बिल्कुल।
वह आप ने बताया इसका भाई छोरे इस रास्ता जाइए रहे, यू रास्ता सही है और इस रास्ते तक तो उस राम तक सुरक्षित पहुंच जाओगा और कड़ियाँ तेरे को मतलब दुविधा नहीं आओगी मतलब जीवन में।
सही है। हाँ हाँ। हम्म हम्म।
तो वो बताया इसका भाई तू इस इसे आदमिया में बैठिए, इस कांदी में बैठिए, उर तो या सीखने मिलेगी, उस भाईचारे तो बतलाइए, न्यू मिल के चलिए।
बिल्कुल। हम्म। हाँ। हम्म। हाँ।
तो भाई समाज जब तक जुड़ के नहीं रहोगा तब तक हम ग्रोथ नहीं कर सकते।
हाँ।
हमारी संस्कृति हमारी सबसे बड़ी पहचान है।
हाँ हाँ।
अंग्रेजों ने क्या कहा था, हमारी संस्कृति तोड़ेंगे।
खेती
आज आप इंग्लिश बुआई तो बना दी हमने, और जो हमारी असली संस्कृति, आरे चूल्हा में दूध का रंधना, कढ़ोनी बिलोनी का वो दूध, और वो महिलाएं गंडासा चलाया कर दी, फिट रहा कर दी।
इंग्लिश बिल्कुल बिल्कुल। ये वह हाँ। दूध का हम्म। गंडासा चलाया करते।
इब जिम में जाओ रुपये भी दो, टाइम भी खराब करो, टाइम खराब है भाई, टाइम निकालो स्पेशल।
हाँ हाँ। हाँ। हाँ हाँ।
मैंने कहूँ आधा घंटा को गंडासा चला लो, जिम में जाने की जरूरत ही नहीं है, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल। जरूरत है को नहीं। वाह जी वाह, बहुत बढ़िया बात कही है। और एक और आप आज का जो युवा की कही है परेशानी बन चुकी है, कोई भी सैड स्टेटस लावेगी तेरा क्या हो गया, मेरा दिल टूट गया, छोरी का मेरे तो छोरा धोखा कर गया, आपस में मतलब ही चल रहा है यू। आपकी नजर में दिल टूटना आप किस चीज ना मानो हो?
देखिए भाई, ना तो बेबे ने टाइम लग गया इन कामों में, मैं तो सही बताऊँ बात, ठीक है, क्योंकि जीवन में इतनी जिम्मेवारियां थी बचपन से ही, और मैं सौभाग्यशाली मानती हूँ अपने आप को कि भगवान ने, परमात्मा ने मुझे समय से पहले मैच्योर बना दिया।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। हाँ। मैच्योर बना
मेरे को ये मानना है कि ये एक्स्ट्रा बातों के लिए मेरे जीवन में टाइम रहा ही नहीं है, मतलब क्योंकि सवेरे चार बजे उठ के ना रात के नौ दस बज जा कर दे और रात ना वो नींद आया करती, सवेरे नू आया करता जनू भाई कुकर उठा जाओ, इतना हार्ड वर्क होता था।
हाँ, टाइम को ठीक है बात है। हम्म हम्म हम्म
तो इन चीज़ों ने, बाकी मैं ये कहूँगी यूथ को कि ये आपके जीवन की असली कामयाबी नहीं है, ये आपके जीवन में एक बाधा आती है।
हम्म हम्म हम्म
अगर आपने इस समय को समझ लिया, कुछ भी नहीं है ये चीज़ें, ये आपके जीवन में भटकाने के लिए आती है आपके लक्ष्य से।
हाँ। हम्म
और ये दो चार साल होते हैं आपके पास, अगर इन दो चार साल के अंदर आप अपने अंदर कोई स्किल, कोई कला पैदा कर गए तो आपका जीवन सुख में होगा।
हम्म कोई कला।
वो बाद की बातें हैं।
हाँ।
मेरा यहाँ, मैं गुरुकुल में पढ़ी हूँ, पच्चीस साल तक ब्रह्मचारी जीवन बताया जाता है।
हाँ।
ब्रह्मचारी का मतलब कि हम अपने लक्ष्य पे अडिग रहें, ये जो फालतू की बातें हैं इन, इनसे दूर हटके हम अपने लक्ष्य पे निगाह रखें।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
अगर हम पच्चीस साल तक अपने जीवन को शिक्षा के अंदर लगा देंगे, अपने टारगेट के ऊपर लगा देंगे, अपनी सही दिशा बना के, मैं गारंटी के साथ कहती हूँ, दावे के साथ कहती हूँ, आपका आने वाला जीवन, आने वाला भविष्य आप आपका नहीं है, आप बहुत सारे लोगों के भविष्य को भी बना सकते हो।
हम्म। हम्म। हाँ हाँ। हम्म हम्म।
तो मैं युवाओं को ये कहूँगी, ये भटकाव के रास्ते हैं, तो ये कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ आपके जीवन में आपको एक बारी सबके जीवन में आता है, लेकिन आपने वो हैंडल करना आना चाहिए, आपने उनसे दूर रहना चाहिए।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
नशे हैं, इन नशों से दूर रहें। तो ये मैं ये कहूँगी कि आप अपने जीवन में कामयाबी हासिल कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। तो न्यू जरूरी कोनी कि छोरा या छोरी का उस हिसाब का दिल तो और भी गरीबी भी दिल तोड़ दे है, मजबूरी भी आदमी का दिल तोड़ दे है। आपका कदे न्यू है कि दिल दुखया हो किसी बात पर, कोई कहानी कोई किस्सा साझा करो दर्शकों का।
देखिए भाई, गरीबी भी मैं मानती हूँ, गरीबी बहुत एक अभिशाप है अपने आप में, क्योंकि जो सबसे बड़ी बाधा है, जो बच्चा कुछ करना चाहे, जितनी उसकी ग्रोथ होनी चाहिए वो ग्रोथ रुक जाती है, क्योंकि अगर उस टाइम पे आर्थिक रूप से मजबूत है।
हम्म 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 हम्म
सबसे बड़ी बात मैं कहूँगी कि वहाँ पर शोषण भी बहुत सारा होता है, क्योंकि हम किसी की हेल्प लेना चाहें तो लोग सबसे पहले हमारा शोषण करने की सोचते हैं, उसके बाद वो किसी भी रूप में शोषण हो, और फिर एक लड़की के लिए तो बहुत मुश्किल होता है।
शोषण करें। हम्म हम्म
लेकिन फिर भी मैं ये कहूँगी मायूस मत हो, कर्म की तरफ बढ़ें।
हम्म हम्म
अब मेरे हमारे मैं आपको एक किस्सा आपको याद दिला देती हूँ।
हाँ।
मेरी मदर, मेरे फादर, मेरे पिता गुजरने के बाद सत्रह अठारह दिन के बाद की सत्रह अठारह दिन के बाद नहीं, चार पाँच महीने हो गए थे, कणक का टाइम आ गया था कटाई का।
हाँ। हम्म।
तो मेरी माँ ने चूल्हे के पास बिठाया। उस साल तो हमारा फीस फास मेरे पिता दे गए थे सारे, हम स्कूल में पढ़ ले।
हाँ। हाँ।
तो मेरी माँ ने चिंता होगी, खुद बीमार थी, तो उन्होंने बोली बेटा अब तो मैं आगे नहीं पढ़ा पाऊँगी, तो मेरा ये मानना है कि भाई स्कूल ड्रॉप किया जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
माँ, हमने सारे बहन भाई ने पूछा, माँ अपने कितने किले कणक के हैं अब की बार?
हम्म।
तो टोटल अपने उस साल मतलब कि बीस किला में कणक थी।
हम्म।
तो मैंने कहा, मैं बोली, मैं सबसे बड़ी थी, माँ जितना हो गया ना, हम जितने भी कोशिश होगी हाथ तक कटाई होया करती, कंपाइन कम होया करती, माँ कोशिश रहेगी हम ज़्यादा से ज़्यादा किले काटें कि भाई हम जो बचेगा, जो खर्चा बचेगा और काटने भी हम खुद के।
आज तक हाँ हाँ। हम्म। हाँ।
तो घर में ट्रैक्टर था, गुग्गू था, गहरे लान सारी चीज़ आती थी, तो माँ सारा हम करेंगे और आप बस हमारे को उस खर्चे में पढ़ा देना।
हाँ हाँ। हाँ हाँ। बिल्कुल। हम्म।
मेरी माँ का भी हौसला बढ़ गया। तो उन्होंने बोली माँ कितनी कणक बच जाएगी?
हम्म।
बोली पैंतीस मन कणक बच जाएगी सारी कटाई।
हाँ हाँ।
मैंने कहा उस पैंतीस मन कणक में हम पूरी साल पढ़ जाएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो वो चीज़ हमने वहाँ से उकरी और वो पूरी उसमें से एक दो किला कटवाया होगा, सत्रह अठारह किले सारे हमने काटे अपने हाथ से और उस पसीने का आनंद भी लिया और कॉन्फिडेंस बढ़ा कि हम जब इतना कर सकते हैं तो कुछ भी कर सकते हैं।
हाँ हाँ। हम्म। कुछ भी कर सका हाँ।
और चौबीस चौबीस घंटे अपना थ्रेसर लगा के कणक काटी भाई, आंधी तूफान, और बड़ा मज़ा आया काम करते हुए।
हाँ हाँ।
मैं ये नहीं कह रही, संघर्ष के साथ इंजॉय भी किया, मतलब ये कॉन्फिडेंस बढ़ा कि हम बहुत कुछ कर सकते हैं।
हम्म। एंजॉय तो।
वहाँ से मुझे सबसे बड़ी ये चीज़ मिली। तो उस दौर ने हमारे को ये सिखाया कि जब हम ये कर सकते हैं ना तो कुछ भी कर सकते हैं।
हम्म। हाँ हाँ।
साथ में पेपर भी दिए, बाज लीज के ना कुआं कुआं पढ़ दे जब भी टाइम लगता मतलब।
पेपर। हाँ हाँ।
और ये नहीं कि फैल होए, आज के बच्चे री पी एज है, आज के जो बच्चे हैं वो फरी रहो फिर भी री एज है।
ठीक है। हाँ हाँ। हाँ। हाँ।
आज हमारे कंपार्टमेंट भी नहीं आई भाई, मतलब इतना स्ट्रगल करते हुए भी।
कंपार्टमेंट भी नहीं आया। हाँ बिल्कुल। तो आप जो आपके पिताजी हैं पहले क्या किले जमीन के थे?
भाई वैसे तो देख ढाई एकड़ के ज़मींदार हैं, सीर में थे तो तीन बाई सीर में थे, तो टोटल अपने नौ किले बना थे।
अच्छा। अच्छा। हाँ हाँ।
कुछ आसपास के जो चाचे ताऊ थे उनके लेके ना इतनी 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 खेती कर लिया करते मतलब।
ठेका पे ले रखी जमीन। ठीक है बात।
तो नेचुरली बात है कि जो खेती करया करता तो अच्छी जमींदारा कर लिया करता मतलब।
बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल।
और एक और बात है जो अपना समाज में इसने बुराई कहूँ एक अच्छाई कहूँ, मेरे ये बात समझो में को नहीं आ रही है। जो लेके है दो ढाई किले आवे किसी बालक ने ले बढ़िया काम कर रहा है, बिहेवियर भी अच्छा है, समाज में मार्केट भी अच्छी है, उसका बेचारा रिश्ता ही को नहीं होता। और पांच किले वाला चाहे दारू में पाँच दस किले वाला चाहे दारू पे किलकी मरता, उसका छोरी ब्याह दे हैं, के कहोगे आप इस बात पर?
भाई बहुत ही बढ़िया सवाल करे आपने, मेरा मन का सवाल है।
हम्म।
मेरा ये मानना है किले देख के ब्याह नहीं करना चाहिए, ना नू देख के भाई यू नौकरी ये लग रहा है।
हम्म। हम्म।
बच्चे, उस बच्चे का की सोच क्या है, वो उस लड़के का विजन क्या है, वो क्या करना चाहता है और वो किस माहौल में रह रहा है, उसके यार दोस्त किसे हैं, वो किस सर्कल में बैठा है।
हम्म। हम्म। क्या कर किस है? हाँ हाँ।
सबसे मेन ज़रूरी है कि उसका सर्कल किसा है और उसमें क्या क्या आदतें हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
अगर उस बच्चे के अंदर अच्छी आदत है और कुछ करने का लक्ष्य है और लड़ने का ज़िंदगी से जज्बा है, तो मेरा ये मानना है कि उस ते सोना वर्गा बालक कोई नहीं हो सकता।
हम्म। लक्ष्य है। हम्म। कोई नहीं सकता।
बताऊं अगर जे शराबी होगा वो नहीं क्या करे अपने भले न कम्मा होगा तो कमाने की जरूरत नहीं है, और अच्छा होगा तो कमाने की जरूरत नहीं, अच्छा होगा तो अपना आप कमा लेगा भाई, वो कुछ भी जोड़ सका है, और न कम्मा होगा जो वो सारा खो देगा।
हम्म हम्म। हाँ हाँ। हम्म।
तो जब भी लड़कियों का रिश्ता देखें, दोनों बच्चों की सोच को मैच करें कि, कि दोनों बच्चों की सोच मैच कर रखनी है, क्या एक विषय पर दोनों पढ़ाई, आजकल ये भी बहुत ज़रूरी है कि भाई दोनों के विषय भी मिला है कि ना मिला है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो सारी चीज़ देख के ना ये चीज़ ज़रूर देखें कि उस बच्चे की वो बच्चा क्या ग्रोथ करना चाहो, बच्चा किस दिशा में जाना चाहो है, उसकी सोच के है।
हम्म हम्म। हम्म।
तो घर और ये चीज़ तो भाई एक बार तो दिखा है, बाद में बच्चे की सोच नहीं मैच कर दी तो रिश्ते टूट दे अंडा है।
सोच के है। हाँ हाँ। टूट जा है।
और दोनों बच्चों के बारे में जानना, उनका सर्कल के बारे में, लड़की का भी सर्कल जाने कि उस लड़की बैठती कहाँ है, उसका सर्कल कैसा है, कैसी लड़कियों में वह बैठा है, उसकी आज तक की दिनचर्या क्या रही है और लड़के की भी दिनचर्या क्या रही।
हाँ हाँ। बैठा है। दिनचर्या की। बिल्कुल बिल्कुल।
तो मैं तो ये बात नहीं मानती भाई कि बीस किल्याना एंडी पाओगा या दो दो किल्याने तो मैंने ऐसे देखे हैं।
हम्म हम्म।
मैं अभी पीछे राजली गाँव में थी, डेढ़ किला एक भाई करा अपना घर दिखा लिया मतलब और उस लड़का में जुनून दिखा लिया और अभी फौज में लगा है वो लड़का, मतलब डेढ़ किला में और छह अनुला एन जी ओ सामी प्लाट रहा, बोला छह गज का मैंने प्लाट भी खरीद लिया।
हम्म। घर हाँ। हाँ हाँ। हाँ अल्लाह बता रहा है।
और दिहाड़ी करा अंकल और वो दोनों, मतलब और जुनून दिखाऊं आपने बीस साल का लड़का है, मतलब कोई शर्म नहीं।
हाँ। हाँ।
कर्म की क्या शर्म है, गांधी जी ने कहा कि कर्म की क्या शर्म, चोरी की जारी की, की उल्टे काम ही शर्म है।
बिल्कुल बिल्कुल। के के शर्म है। हाँ हाँ उल्टे काम में शर्म है। और जिसने कहावत तो है कि जिसने करी शर्म उसके फुट्टे कर्म है।
बिल्कुल भाई बिल्कुल
हाँ और आप देखा है जो ले आपने राया कहा है कि आप रागनी सुनो हो दर्शकों तक भी सुनाओ फिर कोई रागनी।
भाई, गानी तो देख आंदी नहीं है <laughs> बाकी मैं अच्छी श्रोता हूँ क्योंकि मेरे घर में मास्टर सतबीर, रमेश कलावड़िया, राजकिशन तो भाई हमारे, मैं आज अगर राजकिशन जी अभी हो ना तो मैं जान को दूँ अपने घर में, तो मतलब वो आवाज़ और बिल्कुल घर में शुरू से ही रागनियाँ बजी है मतलब, और सभी किस्से, चाहे वो उधम सिंह का, भगत सिंह का, सुभाष चंद्र बोस का, तो और सबसे ज़्यादा मेरे को मोटिवेट भी किया इन्होंने, क्योंकि आ, मैं जब भी माउंटेन में जाती थी तो मैं ये फील करती थी भगत सिंह की तरह।
हम्म। हाँ हाँ। ठीक है बात है। हाँ हाँ। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
पर जब भगत सिंह ने इतनी कठिन परिस्थितियों में कुकर अंग्रेजों तक डर डर के ना, वही बात है, हर माँ चाहे है कि मतलब भगत सिंह पैदा हो, लेकिन पड़ोसियाँ घर में हो, तो इतने जुल्म सह के न और अपने देश को छोटी सी उम्र में कहूँगी एक आदमी, वो एक मनुष्य नहीं थे, एक विचारधारा थी भगत सिंह, जिन्होंने मतलब पूरे देश में आज भी जब भी बात याद करते तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं, हमारे देश को आज़ादी दिलाई।
हाँ हाँ। हाँ पड़ोसियाँ घर में। हाँ। हाँ विचारधारा। हम्म। हम्म हम्म।
और वो चीज़ें मैंने सुनी, उनकी रागनियाँ मुझे इतने बड़े बड़े मैंने पहाड़ चढ़े हैं अपने इतने बड़े बड़े विश्व की सबसे ऊंची चोटी पर मैंने तिरंगा लहराया है।
हम्म हम्म। विश्व हाँ।
मैं समिट में भगत सिंह और सुभाष चंद्र बोस की रागनियाँ सुनती हूँ, घड़ी ना बीती ना पल गुजरे उतरिया जाज शिखर तर, बरसन लागे फूल बोस पे जब हाथ मिला हिटलर तय।
हाँ। अच्छा हाँ बिल्कुल है। दोस्त है।
और मेरी सबसे फेवरेट रागनी एक वो रही है, सो सो पड़े मुसीबत बेटा मर्द जवान में, भगत सिंह कदे जी घबरा जा बंद मकान में।
बंद मकान में।
क्योंकि जब मैं एवरेस्ट पे टॉप पे होती हूँ ना तो वहाँ एक अजीब सा माहौल होता है, जुनून भी होता है और साथ में एक बहुत डेंजरस जगह है वहाँ पे।
जुनून हुआ है। हम्म हम्म हम्म।
तो मुझे ये रागनियाँ वहाँ पर मोटिवेट करती है। तो वो भगत सिंह की माँ उसको कहती है कि बेटा कदे बंद मकान है, क्योंकि कोठड़ी में बंद था वो, तो भगत सिंह ने वहाँ बहुत सारी किताबें लिखी और जब फांसी टूटने से पहले भी उसके चेहरे पर हंसी थी, उसको जेल जेल के जो लोगों ने कहा कि अभी आपका फांसी टूटने का समय आ गया है और आप अब भी किताब पढ़ रहे हो, अब भी आप लिख रहे हो और आप भी आपके चेहरे पे मुस्कान है।
मोटिवेट करे है। हाँ हाँ। हाँ हाँ। हम्म हम्म। हाँ, हाँ।
बोले अभी तो मरने में एक मिनट बाकी है ना।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो मेरा ये मानना है कि अपने जीवन में आप पहले ही हार मान गए तो आप उतने मर गए। मतलब मरना वो नहीं होता कि आपको जिस दिन आप शरीर त्यागो, मरना वो है कि आप पहले ही हार गए।
पहले हार गए, बिल्कुल, बिल्कुल।
बिल्कुल।
तो जिस घटना का आपने भूकंप वाली घटना का एक जिक्र करा था इंटरव्यू का बीच में, उस टाइम पर आपने पता चल गया था कि भूकंप आ रहा है, नहीं पता चला था?
बिल्कुल चल गया था भाई। भूकंप भूकंप का पता चलना था, इतने बड़े बड़े माउंटेन टूटे, मैं जहाँ खड़ी थी सारे ग्लेशियर फट गए। मैं एक मैं एक पत्थर पे खड़ी हो गई और मैंने आंख मीच के ये कहा है कि ये माँ मैं आपकी सच्ची सिपाही हूँ, तो मुझे आप बचाए। किलकी लिकड़ी मेरी इन्हीं शब्दों के साथ। और मैं आंख मीच रही हूँ, रागनी मेरे उसमें बज रही है मतलब। और यही रागनी सुन रही थी मैं, घड़ी ना बीती ना पल गुजरे।
हाँ।
तो क्योंकि मेरी दो चार रागनियाँ बहुत फेवरेट हैं जो मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करती हैं, तो मैं उनको बार बार सुनती हूँ। और खासकर माउंटेन में जाकर जो मुझे एनर्जी देती है, क्यों वहाँ पे कोई ताड़ी बजाने वाला तो है नहीं, ना कोई दर्शक नहीं कहने वाले कि वाह अनिता भाई मार रेड किलकी मार। और तो भाई मैं ना मेरे घर क्या अगला बात होती क्योंकि कोई फ़ोन सुविधा नहीं होती, तो सारा सबकी मैं काम तो जिम्मेवारी, दर्शकों का काम भी, पब्लिक का काम भी मैंने करना पड़ता है, घर वालों का जो हौसला बढ़ाना वो भी काम मैंने करना, सब इमोशंस को कंट्रोल करके ही इतने बड़े बड़े मिशन किए जाते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। और आप देखा मैंने कोई भी खिलाड़ी हो या जिस जो चारा बन जाए है समाज में, वो धीरे धीरे राजनीति करने लग जाए है, राजनीति में आ जाए। देखो अच्छी राजनीति भी बहुत है, मैं यूँ कौन कहता कि सारे सारे गंदे हैं, अच्छी राजनीति आगे बढ़ाई जद जद ये सिस्टम चल लग रहा है। आप इस बात पे क्या कहोगे, आपकी क्या राय है?
देख भाई मैं ये कहूँगी कोई प्लेटफॉर्म बुरा नहीं होता। मैंने पीछे बताया था, पुलिस में आई लोगों ने कहा कि पुलिस डिपार्टमेंट बुरा है, हाँ। ना कोई डिपार्टमेंट बुरा होता, वह लोग बुरे होते हैं। कैसी मेंटलिटी के लोग वहाँ पे है। अब कहते हैं राजनीति बुरी होती है, अब हमारे समाज के लोग क्या कहते हैं कि भाई राजनीति बहुत बुरी है, राजनीति बदलें। काम सारा राजनीति से चलता है, आपने पता बिना राजनीति सेवा हो ही नहीं सकती। आप कह रहे हो ना आप कितनी सेवा कर लोगे, आप सोशल अपना संगठन भी बना के कितनी सेवा कर लोगे, जब तक आपके हाथ में पावर नहीं है आप पूर्ण रूप से लोगों की सेवा नहीं कर सकते। लेकिन मैं लोगों से एक ही बात कहूँगी आपके चैनल के माध्यम से, इस इंटरव्यू के माध्यम से, कि भाई यदि आप चाहते हो कि देश मजबूत हो, देश आगे बढ़े और देश प्रगति करे और हर मतलब हर आदमी की, हर जन की समस्या को समझा जाए, उसकी पीड़ा को समझा जाए, तो आपने अच्छे लोगों को लेके आना पड़ेगा। आपने अच्छे लोगों की एंट्री वहाँ करानी। अच्छे लोग इसलिए मैं बताती राजनीति क्यों नहीं अच्छी हो रही, अच्छे लोग डर जाते हैं यार कदे मैं चुनाव लड़ू हार जाऊँ, केबरा लोग मैंने वोट नहीं, और अक्सर होता भी ऐसा ही है। मैं आपके चैनल के माध्यम से एक ही बात कहूँगी, राजनीति बिल्कुल भी बुरी नहीं है, वहाँ लोग ऐसे इकट्ठे करके आपने कि जो उनके भावना है नहीं, उनका फीलिंग है नहीं, वो दर्द समझते नहीं। अगर किसी कोई पीड़ा, मैं बहुत बारी मेरा बैठना होता है नेताओं के पास, जो वहाँ आम जन जाता है उनका कोई असर ही नहीं है उस चीज़ का कि उनकी क्या पीड़ाएं हैं, क्या वो है। मैं कई बार देख के हैरान हो जाती हूँ कि भाई देखो मतलब कोई ये इतनी दूर से कैसे किराया लगा के आया है, दिल्ली चंडीगढ़ तक आम आदमी का जाना। और भाई मेरे को पता है जेब में पैसे नहीं होते ना, चंडीगढ़ का भाड़ा भरना आसान काम नहीं है।
वो दर्द मुझे पता है, एक किसान की बेटी हूँ मैं कि एक किसान क्यों कर बाणिया पे लिया हुआ है और बाणिया भी कलम मार लिया उसकी और उसका लिख दे है बेचारा का, किसान का कर्जा नहीं पटदा, मजदूर का कर्जा नहीं पटदा, एक आम नौकरी वाला ग्रोथ नहीं कर सकता।
हाँ हाँ। हाँ। कलम मार लिया। हाँ हाँ।
तो मेरा ये मानना, मैं समाज को एक ही बात कहूँगी, राजनीति में बुरी नहीं है अगर कोई अच्छा बच्चा आ रहा है, अच्छे व्यक्ति आ रहे हैं, चाहे वो स्पोर्ट्स पर्सन आ रहा है या कोई प्रोफेसर आ रहा है या डॉक्टर, और मैं आपके चैनल के माध्यम से कहूँगी सिर्फ स्पोर्ट्स पर्सन नहीं है, अच्छे लोग किसी भी कैटेगरी में हो, किसी भी विभाग में हो, चाहे वो पुलिस में है, चाहे वो अच्छे डॉक्टर हैं, चाहे वो अच्छे प्रोफेसर हैं, जो अच्छे हैं और अपने दे अपने स्टेट का, अपने लोगों का, अपने इलाके का भला करना चाहते हैं, तो मैं कहूँगी कि आपने राजनीति में आना पड़ेगा।
हाँ। हम्म। हम्म हम्म। हाँ। हाँ हाँ। लोगों का। हम्म। हम्म।
राजनीति में आके ही आप असली सेवा कर सकते हैं, राजनीति में ही आप कुछ बदल सकते हैं। इब गाल पक्की करानी हो भाई, मैं कुकर करवा दूंगी, वह राजनीति में आके होगी।
हाँ हाँ हाँ।
जब मैंने मेरा गांव का जोड़ सुथरा बनवाना हो, पेड़ पौधे लगवाने हो, मेरे दोस्त इतना रुपया को नहीं, वो तो मैं कड़िया सरकार में मजबूत पद पर बैठी तो करवा दूंगी।
राजनीति बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ। बिल्कुल। सरकार हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
अगर जब मैंने गांव में लाइब्रेरी बनानी है, स्कूल बनवाना है, कोई अच्छा पार्क बनवाना है, कोई अच्छा विद्यालय बनवाना है, तो मैं क्या कब करूँगी भाई, जब मेरे हाथ में पावर होगी।
हम्म हम्म। विद्यालय बनाना है। हाथ में पावर होगा
और पावर कब आओगी, जब मेरे लोग, मेरे इलाके के लोग मेरे साथ खड़े होंगे।
साथ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
और मेरी सोच है ये, ये मेरी सोच ये है कि अच्छे लोग आने चाहिए आगे, अच्छे लोग आएंगे तभी तो सुधार होगा।
हाँ। आने चाहिए।
और कभी मौका मिला तो मैं बिल्कुल भाई काम करूँगी, और मेरी इच्छा भी है या काम करने की कि भाई आपके पास पावर है और उसका बेबे ने घना ना तो धन की जरूरत भाई, खाट पर बढ़िया नींद आओ, किसान की बेटी हूँ, बड़ा स्ट्रगल कराया है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। पावर है। हाँ हाँ। हाँ हाँ हाँ।
मतलब मैं कहूँ खाट वर्गी नींद का मज़ा नहीं और दो रोटी राह रही दाल पाजे नहीं उस का मज़ा नहीं।
हाँ हाँ ठीक है बात। हाँ। हाँ हाँ हाँ।
माँ जो बाजे ही रोटी पो नहीं जाडा में और बढ़िया चने की आ रही दाल और इतना टिंडगी हो, उस वर्गा मज़ा ही कौन भाई।
हाँ हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
सारे फाइव स्टार होटल में घूम ली, मन्ना तो उस वर्गा मज़ा नहीं आया।
हाँ हाँ। ठीक है बात। और आपकी फैमिली में इस टाइम कौन कौन है?
भाई मेरी फैमिली में तीन बेबे हम, भाई है छोटा, सबकी शादी कर दी, मैं सब तो बड़ी हूँ, दोनों बेबे ही शादी कर दी, भाई की कर दी, भाभी हैरी है, भतीजे हैं दो, ये बहन जे घूमे थे, भरिया परिवार है पूरा, आंटी है, चाचे ताऊ हैं भाई, पूरा परिवार तो जुड़ के चालू।
हाँ। हम्म। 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 हाँ हाँ। हाँ। हाँ हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
बड़ा दादा है उसके चार दादा की हमें औलाद हाँ, तो बहुत बड़ा परिवार है।
हाँ। हाँ।
महीना में एक बार गांव में जाऊँ, सारे चाचे ताऊ सब तो मिल के आऊँ, काकी ताइयाँ तो मिल के आऊँ, सारी भाभियाँ ने इकट्ठी करूँ, खूब गीत भजन भी गावां, बतलावां भी, सुख दुख की भी, भतीजियाँ की पूछा।
हम्म। हम्म हम्म। हाँ।
आज पूरा परिवार है भाई, भरिया परिवार है।
बिल्कुल।
मैं यहाँ तक सीमित नहीं रहूँगी, सारे जितने, और परमात्मा की दया से आज पूरे हिंदुस्तान की बेटी हूँ। जड़े भी बिक जिस गांव में बिक जो कहा करूँ भाई टाबर न इकट्ठे कर लो, बतलावांगे, बोलांगे, हंसांगे।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म।
हमारे हरियाणा की संस्कृति यही है
बिल्कुल पूछे करें थे बहुत से दर्शक के ब्याह हो रहा है कि कौन नहीं हो रहा है।
भाई। टाइम में नहीं लगा। पहली बात तो मेरे पिता का सपना नहीं था कि मैं शादी करूं, क्योंकि मेरे पिता एक क्रांतिकारी विचारों के व्यक्ति थे।
हम्म।
उन्होंने मुझे ये कहा कि बेटा तू समाज के लिए बनी, तू देश के लिए। मैं गुरुकुल में पढ़ी हूँ, तो मेरे पिता हमेशा मेरे को एक अलग रूप में देखते थे, मेरे अंदर विचार भी वो उभर दिए। और मेरे पास भाई देख दो ही काम में तो एक काम हो उसका है, या तो समाज सेवा कर लो, नहीं फिर वह मेरी सासू मेरे तो अपेक्षा करेगी वह काम करे।
हम्म हम्म।
देखो एक बार तो ले जाएगी, वह बहु वह छोरी है, तनख्वाह अच्छी लेवा है, कोई बात नहीं, लेकिन भाई फिर भी सच्ची बात यह काम मांगे।
काम हाँ हाँ। हाँ हाँ काम
फिर मैं जो मेरे बाहर के काम है, ऑफिस के काम है, फिर मैं दोनों चीज़ इतने अच्छे से नहीं संभाल पाऊंगी, तो फिर वह तड़का मैंने गाल बकेगी, हालांकि ना वह खोटी ना मैं खोटी, फिर वह चीज़ खोटी हो जाओ।
हम्म। नहीं संभाल पाएगी। हाँ।
तो मैं ये कहा करूँ, कई बार आ जाऊँ किस प्रोग्राम में बोल, बोल दी सुन लिया।
हाँ हाँ।
मैं एक रोहतक प्रोग्राम में थी, एक ताई आई बाजी, बोली बेटी मैं क्या माता ताई बता, मैंने सोचा कोई समस्या हुई, थोड़ा सा मुंह ऐसा कर रही।
हाँ। हाँ। हाँ।
बोली बेटी मैं तेरी सारी स्पीच सुनू हूँ, मैं हाथ जोड़ के एक बात कहूँ माँ के ताई, बोली मेरा छोटा बेटा लेफ्टिनेंट है, रिश्ता किया भर ले।
हाँ। हाँ। क्या हाँ भर ले।
मैं बोली मैं, मैं हंस के नहीं उठा गई, मैं ताई दो चार साल और रुक ले के बरा मैं इतना और आगे बड़ा पद पर बिक जाऊँ फिर बात करिए।
हाँ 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 ठीक है बात है।
<laughs> तो कहने का भाव ये है भाई टाइम नहीं है जी, और मैं अपने देश के लिए बहुत कुछ करना चाहूँ।
अच्छा।
मैं चाहूँ कि मैं अपने युवाओं के लिए और ख़ास करके जहाँ से मैं जिस धरातल से मैं निकल के आई हूँ, हज़ारों सिर्फ लड़कियाँ ही नहीं है, लड़के भी मेरे से अपेक्षा लगा रहे हैं कि वह अनीता दीदी हमारे लिए कुछ करेगी।
हम्म हम्म। हाँ हाँ।
और जितना मेरे से बन पाता है आज भी, जितना मेरे स्तर पे मैं कर पाती हूँ, भाग दौड़ के किसी से करवा पाती हूँ तो मैं करती हूँ।
कुछ करेंगे। हम्म।
मेरी कोशिश रहती कि मैं उन भाइयों को सपोर्ट करूँ, वो नशे में ना जाएं, वो डिप्रेशन में ना जाएं, मैं उनका कुछ न कुछ मैं उनके साथ खड़ी हूँ, उसको कंधे से कंधा मिला के।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो विचार किसे लग गया आप लोगों ने कमेंट में बता दियो आप। तो जय जवान जय किसान।